हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप nps में Individual अकाउंट रन करते हैं, premature exit कैसे कर सकते हैं, उसकी एलिजिबिलिटी क्या होगी, क्या 10 साल बाद ही आप अपने अकाउंट को क्लोज कर सकते हैं या कुछ कम ज़्यादा हो सकता है। तो आज की वीडियो में थोड़ा हम इसे क्लियर करेंगे। अब तक मैं यही जानता था कि 10 साल बाद ही आप एग्जिस्ट कर सकते हैं, तो कुछ जो चेंज हुए हैं या जो चेंज मुझे नहीं पता थे, मैं अब अपडेट हुआ हूँ, वो आज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Kunwar Jayant Singh आपके अपने चैनल Finance Key Pathshala में आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इस चैनल पर हम लोग फाइनेंस से संबंधित डिफरेंट टॉपिक्स पे बात करते हैं, खासकर NPS OPS पर और उन सारी स्कीम पर जो आपको Financial Freedom की जर्नी में हेल्प कर सकें। तो अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा। साथ में मेरे मोटिवेशन के लिए इस वीडियो को Like भी जरूर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पाठशाला। दोस्तों, nps में आप Individual अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जिसे eNPS भी कहते हैं, या आप अपने POP के माध्यम से ही रन कर सकते हैं। POP अर्थात जो बैंक्स होते हैं। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो अपने एम्प्लॉयर के माध्यम से रन करेंगे, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो या स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं उनके लिए जिन्होंने POP के माध्यम से या अपना eNPS account open किया है, तो वो स्कीम से कब निकल सकते हैं, कितने साल बाद निकल सकते हैं और कितना अमाउंट लेकर निकल सकते हैं और कब उनको पेंशन लेनी पड़ेगी, कंपलसरी होगी। तो आज हम देखेंगे इस पर जो फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन हैं, FAQs हैं, उनमें क्या बातें बताई गई हैं। तो हम चलते हैं सीधा लैपटॉप की स्क्रीन पर। तो ये मैंने FAQs open कर लिया है। इसमें frequently asked question on final exit, annuity and continuation deferment process for eNPS subscriber. तो जो ऑनलाइन अकाउंट ओपन करते हैं उनके लिए बात की गई है। अब आगे हम देखते हैं सीधा premature exit के बारे में, बाकी और भी बातें कही गई हैं। तो देखते हैं यहाँ पर what is exit लिखा है। तो एग्जिस्ट मतलब जब आप अपने अकाउंट को क्लोज करना चाहते हैं और स्कीम से बाहर निकलना चाहते हैं। तो तीन तरह हैं, अपान नॉर्मल सुपरएनुएशन अर्थात 60 साल की एज पर या रिटायरमेंट एज, premature exit और तीसरा एग्जिस्ट अपान डेथ। तो हमारा ध्यान है इस पर premature exit के लिए कि इस पर हम कैसे निकल पाएंगे। तो चलिए सीधा इस आदेश को पढ़ लेते हैं एक लाइन में। तो ये कहता है in case of premature exit, exit before attaining the age of superannuation attaining 60 years of age, 60 साल से पहले की आयु पर अगर आप स्कीम से बाहर होते हैं तो उसे हम premature exit करते कहते हैं।
At least 80 percent of the accumulated pension wealth. तो यहाँ पर 80 परसेंट जो आपका पेंशन वेल्थ होगा, कॉर्पस पूरा होता है। कॉर्पस तो आप जानते ही हैं कि आपका कंट्रीब्यूशन और प्लस उस पर जो भी आपको प्रॉफिट मिला हो। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय आप होते तो वहाँ पर आपका कंट्रीब्यूशन, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन और उस पर जो लाभांश दोनों पे होते तो वो कॉर्पस होता है। तो यहाँ eNPS में एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन तो है नहीं, तो ये तो कम से कम 80 परसेंट आपको फंड यूज करना पड़ेगा कॉर्पस एनुइटी खरीदने में, अर्थात पेंशन प्लान खरीदने में। आपको 80 परसेंट पर पेंशन कब लेना पड़ेगा? जब आपका कॉर्पस दो लाख पचास हज़ार से ज़्यादा होगा। अगर इससे कम कॉर्पस है तो आप एक साथ पूरे पेंशन अमाउंट को विड्रॉल कर सकते हैं। देखिए ये ऑप्शनल है, ऐसा नहीं कि आप विड्रॉल करेंगे ही, आप चाहें तो पूरे हंड्रेड परसेंट का पेंशन ले भी सकते हैं। सबसे मुख्य बात जिस पर मैं आप लोगों का ध्यान ले जाना चाहता हूँ, however subscriber can exit from NPS only after completion of five years in NPS. तो देखिए यहाँ पर कहा है कि पाँच साल अगर आपका अकाउंट हो गया है तो आप यहाँ से क्लोज कर सकते हैं। दोस्तों इस पर आदेश भी हैं, लेकिन वो इतने उनको इतना प्रचारित नहीं किया गया कि हर किसी तक पहुंच सके। मेरे एक सब्सक्राइबर ने बताया कि यहाँ पर कस्टमर केयर से बात करने पर भी पता चला कि पाँच साल बाद आप स्कीम से बाहर निकल सकते हैं। लेकिन जब हम अपने अकाउंट पे जाते हैं, वहाँ से एग्जिट की प्रोसेस में देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, और जिस पर मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है, तो वहाँ देखता है कि अगर आप Individual अकाउंट रन करते हैं या नॉन गवर्नमेंट सेक्टर के हैं तो वहाँ पर आपको दस साल तक बने रहना पड़ेगा। तो यहाँ से तो ये क्लियर हो रहा है कि पाँच साल बाद आपको स्कीम से बाहर निकलने का मौका मिल जाएगा। ये उन लोगों के लिए बहुत ही राहत भरी खबर है जो लोग NPS स्कीम से बाहर निकलना चाहते हैं। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा और साथ में मेरे मोटिवेशन के लिए इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इन्फॉर्मेशन, नॉलेज और अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।